तो हमें स्ट्रक्चर बनाना है Cl2 का, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। इसके लिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए क्लोरीन का अपना खुद का एटॉमिक स्ट्रक्चर क्या होता है, और जिसके लिए हमें पता होना चाहिए क्लोरीन का एटॉमिक नंबर जो कि होता है 17, और इसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होता है। तो हमेशा न्यूक्लियस फर्स्ट शेल में हमेशा मैक्सिमम आते हैं दो इलेक्ट्रॉन्स, तो दो इलेक्ट्रॉन्स, देन एट इलेक्ट्रॉन्स, तो क्योंकि 17 है तो 8 आराम से फिल हो जाएंगे, तो 8 इलेक्ट्रॉन्स, 4 एंड 8। इसके बाद में 7 इलेक्ट्रॉन्स लास्ट वाले शेल में, 1 2 3 4 5 6 7। एंड हर एक शेल कोशिश ये करता है कि उसका आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट होना चाहिए। Complete in the sense, complete कब माना जाता है? अगर के शेल है, के एल एम, के शेल दो इलेक्ट्रॉन्स पे कंप्लीट माना जाता है, एल एट पे, एम एट पे, इस तरीके से जितने भी आगे वाले शेल हैं वो सब एट इलेक्ट्रॉन्स पे कंप्लीट अपने आप को फील करते हैं। तो अगर क्लोरीन को अपना आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट करना है, आउटर मोस्ट बाहर का, उसके दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका तो ये हो सकता है कि क्लोरीन अपने जो बाहर सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं ये किसी को दे दे। अगर ये किसी को सेवन इलेक्ट्रॉन्स दे दे तो इसका बाहर वाला जो शेल था जिसमें सेवन इलेक्ट्रॉन थे वो कंप्लीटली फिनिश हो जाएगा, वो शेल तो खत्म हो जाएगा। तो अब जो आउटर मोस्ट शेल होगा वो इसको माना जाएगा। और अब आउटर मोस्ट शेल में आप बताओ मुझे कितने इलेक्ट्रॉन है? एट। तो यहाँ पर ये तो सेटिस्फाई हो गया, तो यानी कि क्लोरीन सेवन इलेक्ट्रॉन दे सकता है अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए। इसके अलावा एक और तरीका हो सकता है कि ये सेवन इलेक्ट्रॉन्स इसके पास हैं, ये एक इलेक्ट्रॉन किसी से गेन कर ले, किसी से ले ले, तब इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे? अगेन एट।
एट।
तो क्योंकि इसके पास में अपना आउटर मोस्ट शेल फिल करने के लिए दोनों तरीके हैं, सेवन इलेक्ट्रॉन्स देना, देने के लिए लगाते हैं प्लस, तो यानी ये अपनी प्लस सेवन शो कर सकता है और माइनस वन शो कर सकता है, एक इलेक्ट्रॉन लेना। लेकिन इन दोनों में से एनर्जी वाइज देखा जाए तो कौन सा इजी होगा? इलेक्ट्रॉन को गेन करना would be very easy as compare to losing seven electrons. So chlorine जो है वो माइनस वन अपनी वैलेंसी शो करता है और हमेशा एक इलेक्ट्रॉन गेन करने की कोशिश करता है rather than giving seven electrons. ठीक है, तो इसका मतलब क्लोरीन के पास बाहर वाले शेल में, सिर्फ हम बाहर वाले शेल की बात कर रहे हैं तो मैं सारे नहीं बना रहा हूँ, सिर्फ बाहर वाले शेल के बना रहा हूँ। तो one two three four five six and seven, seven electrons. Similarly एक अदर क्लोरीन होगा, उसके पास भी सेम अपना आउटर मोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन्स होंगे। For example one two three four five six seven. अब यहाँ पर क्योंकि इनको एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए बट कोई भी दे नहीं सकता, अगर ये वाला क्लोरीन इसको दे दे तो ये फर्स्ट क्लोरीन तो सेटिस्फाई हो जाएगा एट इलेक्ट्रॉन्स के साथ, लेकिन इसके पास सिक्स रह जाएंगे। तो इस केस में होती है शेयरिंग। शेयरिंग के लिए क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन ये आपस में शेयर कर लेते हैं इस तरीके से।
अब इससे होगा क्या, अगर आप टोटल काउंटिंग करोगे, इसके पास ऑलरेडी सेवन थे और एक ये वाला शेयर हो गया तो ये वाला भी अब ये अपने में काउंट करेगा, तो इसके पास हो गए एट। सिमिलरली ये भी इसको अपने में काउंट करेगा, ये भी हो गए एट, तो यानी ये दोनों हो गए सेटिस्फाई। तो इस तरीके से आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। अगर यहाँ पर होता ऑक्सीजन तो ऑक्सीजन में दो इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे होते, तो इसलिए दो इलेक्ट्रॉन्स, देखो आप एक दो, तो यहाँ से भी दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हो रही है। आप ऐसे भी बना सकते हो जैसा इन्होंने बनाया हुआ है इस तरीके से, ठीक है, वरना इजी ये रहता है कि आप इस तरीके से बना लो जैसे मैंने बनाया है कि क्लोरीन एक अलग से बनाया, एक और क्लोरीन अलग से बनाया, और जो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहा है सिर्फ उसको अलग से सर्कल कर दिया, ठीक है। दोनों में से कोई भी गलत नहीं है, दोनों सही है। तो एक आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर अब आप बनाओ अमोनिया का, एन एच थ्री, आप इसका बनाओ एक बार, एक एक इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर कर लेंगे
Yes sir.
इन दिस वे, और ये हो गया N H three complete.
Yes.
Versatile nature of carbon, तो जो Carbon है वो इतने सारे कंपाउंड्स बनाता है, मैंने बताया था मिलियंस ऑफ कंपाउंड Carbon बनाता है, और Carbon, अ, हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें होती हैं ऑलमोस्ट हर चीज़ में ये पाया जाता है। तो इसका रीज़न क्या है, Carbon इतने सारे कंपाउंड्स क्यों बनाता है? बिकॉज इसका जो नेचर है वो वर्सेटाइल होता है। वर्सेटाइल का मीनिंग होता है, अ, जो काफ़ी डायमेंशंस में जिसकी प्रॉपर्टीज हों। तो अगर कोई पर्सन है जो अच्छा सिंगर भी है, जो अच्छा पढ़ाई में भी काफ़ी अच्छा है, जो अच्छा एथलीट भी है, एक फैमिली वाइज भी काफ़ी अच्छा पर्सन है, तो उसको वर्सेटाइल बोलते हैं, मतलब जिसके काफ़ी अलग-अलग डायमेंशंस में प्रॉपर्टीज या गुण होते हैं। सिमिलर वे में Carbon के भी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जिसकी वजह से वो अपने इतने अच्छे, इतने सारे वर्सेटाइल नेचर शो करता है, या वर्सेटाइल नेचर होने की वजह से वो इतने सारे कंपाउंड्स बनाता है। तो वो कौन सा नेचर है, वो कौन सी प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से Carbon इतने सारे कंपाउंड्स को बना पाता है? तो first property is catenation and second property is tetravalency. ये, ये क्वेश्चन जरूर आएगा, तो <clears throat> इसको अच्छे से समझ लो। Catenation and tetravalency, these two are the versatile nature of carbon due to which carbon forms so many compounds around us. तो कैटिनेशन का मतलब होता है forming large chain by combining with other carbon atom, ठीक है। तो जो लार्ज चेन बनती है Carbon Carbon के आपस में जुड़ने की वजह से, उसको हम कैटिनेशन बोलते हैं, ठीक है। तो Carbon Carbon की जो लार्ज चेन बनती है इसी को कैटिनेशन बोला, इस प्रॉपर्टी को कैटिनेशन बोला जाता है। तो Carbon एक क्योंकि छोटा भी होता है एटम, और क्योंकि ये शेयरिंग करता है इलेक्ट्रॉन्स की, इस वजह से ये Carbon Carbon के साथ काफी लंबी लंबी चेन बना सकता है।
और जितनी लंबी चेन होती जाएगी नंबर ऑफ कंपाउंड उतने बढ़ते जाएँगे, क्योंकि एक Carbon है जिसमें दो, एक एक कंपाउंड है जिसमें दो Carbon है, ये डिफरेंट है। एक Carbon, एक कंपाउंड है जिसके अंदर तीन Carbon है, ये डिफरेंट है। एक कंपाउंड है जिसके अंदर चार Carbon है, ये भी डिफरेंट है। तो क्योंकि ये इतनी लंबी चेन बना सकता है इसलिए इसके number of compounds which it can form is so huge. तो सबसे पहली प्रॉपर्टी वो है कैटिनेशन, जिसकी वजह से इतने सारे कंपाउंड्स बनाता है। And second property in versatile nature is tetravalency. Tetra means four, valency means valency. तो Carbon can show four valency. तो फोर वैलेंसी का मतलब हुआ कि Carbon चार मोनोवैलेंट एटम्स के साथ जुड़ सकता है। Carbon can form bond with four monovalent atoms. ठीक है, तो चार मोनोवैलेंट, मोनोवैलेंट का मतलब ऐसे एटम जिसकी वैलेंसी वन होती है। तो चार ऐसे एटम्स के साथ में Carbon जुड़ सकता है जिसकी वैलेंसी वन है। फॉर एग्जाम्पल अभी हमने देखा था C H four, C H four, C H four का भी हमने देखा था स्ट्रक्चर। तो Carbon ने चार हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग बनाई हुई थी, चार हाइड्रोजन के साथ में। तो ये Carbon जो है वो चार मोनोवैलेंट एटम्स के साथ में बॉन्डिंग बना सकता है, ये टेट्रावैलेंसी है। अगर चार मोनोवैलेंट के साथ नहीं बनाएगा तो दो डाईवैलेंट के साथ बनाएगा, या फिर एक ट्राईवैलेंट के साथ बनाएगा और एक मोनोवैलेंट के साथ बनाएगा, यानी ओवरऑल ये अपनी चार वैलेंसी को सेटिस्फाई करेगा। तो क्योंकि इसके साथ चार डिफरेंट टाइप के एटम्स जुड़ सकते हैं इसलिए भी ये इतने सारे कंपाउंड्स बनाता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल Carbon ये यहाँ पर क्लोरीन के साथ जुड़ा हुआ है, एक तरफ से ये हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ है, एक तरफ से ये सोडियम के साथ जुड़ा हुआ है, एक तरफ से ये किसी और हाइड्रोजन के साथ मान लो। तो कहने का मतलब है ये टोटल चार बॉन्ड्स बनाएगा। Carbon always form four number of bonds. ठीक है, ये दो प्रॉपर्टीज हैं जिसकी वजह से Carbon इतने सारे कंपाउंड्स बना पाता है। That is why carbon is versatile in nature. ठीक है, ये जो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, the bond that carbon forms with most of the elements are very strong, making these compounds exceptionally stable.
Okay.
One of the reason for formation of strong bonds by carbon it's is, is its small size. This enables the nucleus to hold. Okay, carbon जो होता है ना वो अदर एटम्स के साथ जब बॉन्डिंग करता है, for example hydrogen and chlorine, sorry hydrogen and okay C H four की बात कर लेते हैं, C H four that is carbon, hydrogen, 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 hydrogen. तो ये जो बॉन्डिंग है Carbon एंड हाइड्रोजन के बीच की, ये स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग है, ये काफी वीक बॉन्डिंग नहीं है। और क्योंकि ये बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग है इस वजह से ये जो कंपाउंड्स फॉर्म होते हैं ये स्टेबल होते हैं, मतलब काफी ज्यादा वीक बॉन्ड नहीं है। अगर वीक बॉन्ड होते तो ये कंपाउंड्स काफी अनस्टेबल होते, थोड़ी एनर्जी मिलते ही टूट जाते, बट ये इतने ज्यादा वीक नहीं होते, जिसकी वजह से, क्योंकि इनका बॉन्ड स्ट्रांग है इसकी वजह से ये अ, एक स्टेबल कंपाउंड फॉर्म करते हैं। ठीक है, इसको थोड़ा सा डिटेल में और भी देखेंगे।
Okay sir.
इसके बाद है saturated and unsaturated carbon compounds. काफी सिंपल सी चीज है। सैचुरेटेड Carbon Compounds वो होते हैं जिसके अंदर Carbon Carbon के बीच की बॉन्डिंग सिंगल होती है। तो सैचुरेटेड में ओनली सिंगल Carbon बॉन्ड्स होते हैं एंड अनसैचुरेटेड कार्बन्स में डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड्स होते हैं, डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड्स। तो ये जो, अ, डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड है, इसका मतलब हुआ यहाँ पर Carbon Carbon के बीच में दो-दो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग हुई है। ट्रिपल बॉन्ड का मतलब हुआ यहाँ पर Carbon Carbon के बीच में तीन-तीन इलेक्ट्रॉन्स की टोटल शेयरिंग हुई है। एंड सिंगल बॉन्ड का मतलब है यहाँ पर सिर्फ एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई है। ठीक है, जैसे Carbon है, बाहर चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं लेकिन सिर्फ एक ही शेयरिंग हुई है, अदर जो, अ, तीन, अ, इलेक्ट्रॉन्स है उनकी शेयरिंग नहीं हुई है, या फिर Carbon Carbon के साथ नहीं हुई, हो सकता है किसी और एटम के साथ हुई हो। तो single bonds, double and triple bonds. Single bond are called saturated hydrocarbons and double and triple bonds are known as unsaturated hydrocarbons. ठीक है,
Okay sir.
तो ये हमारे पास दो टाइप्स ऑफ हाइड्रोकार्बन्स हैं, सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड। अगर इनकी और थोड़ी सी डिटेल में बात की जाए तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन क्योंकि सिंगल बॉन्डेड होते हैं, इनमें कोई डबल बॉन्ड नहीं होता। अगर आप इनको बर्न करोगे, इनको जलाओगे तो ये इजीली बर्न होते हैं और इनकी जो फ्लेम होती है वो होती है ब्लू। तो इनकी ब्लूइश फ्लेम होती है और ये जलने पर, अ, एक सूटी फ्लेम देते हैं। सूटी इन द सेंस जिसमें धुआँ वगैरह ज्यादा नहीं होता, क्लियर फ्लेम। ठीक है, एक क्लियर फ्लेम देते हैं। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को बर्न करना इजी होता है, इनकी फ्लेम क्लियर होती है और इनकी फ्लेम का कलर जनरली ब्लू होता है। ठीक है, जबकि अगर बात की जाए, अ, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की तो ये इतने इजीली बर्न नहीं होते हैं, मतलब बर्न होते हैं बिल्कुल, लेकिन इतने इजीली बर्न नहीं होते हैं। इनकी जो फ्लेम होती है उसका कलर थोड़ा सा येलोइश और रेडिश होता है, येलोइश एंड रेडिश इनका कलर होता है। इसके अलावा इनकी जो फ्लेम होती है उसमें वो, अ, अनक्लियर होती है। अनक्लियर इन द सेंस उसमें थोड़े से अनबर्न्ड Carbon पार्टिकल होते हैं, बिना जल, जले हुए Carbon के पार्टिकल उसके अंदर होते हैं। तो इसलिए, इसलिए इसकी जो फ्लेम होती है थोड़ी सी ब्लैक या धुएँ वाली होती है। ठीक है, तो अगर आपने कोई कंपाउंड है उसको जलाया और उसमें से धुआँ निकल रहा है, उसमें से काले काले पार्टिकल्स निकल रहे हैं Carbon के, तो इसका मतलब वो अनसैचुरेटेड कंपाउंड था। एंड अगर जैसे आपके घर में, अ, फ्यूल जो होता है यूज एलपीजी गैस सिलेंडर, अगर आप उसकी फ्लेम को देखोगे तो वो ब्लूइश होती है, है ना, और वो क्लियरली जलती है, उसमें धुआँ वगैरह नहीं होता। तो इसलिए, अ, नहीं होता उसमें, क्योंकि वो सैचुरेटेड कंपाउंड है। ठीक है, कंपाउंड है उसमें है ब्यूटेन। तो जो एलपीजी गैस होती है उसमें जनरली ब्यूटेन होता है। तो ब्यूटेन अपने आपको याद होगा, अ, अल्केन का फोर्थ जो मेंबर होता है उसको ब्यूटेन बोला जाता है। तो ये एक सैचुरेटेड कंपाउंड है। Okay, now we have chains, branches and rings. तो अब हमें देखना है कि ये जो चेन, ब्रांचेस एंड रिंग्स है, ये इनका नॉमेनक्लेचर किस तरीके से होता है या ये कंपाउंड किस तरीके के होते हैं। तो मैंने आपको ये चीज़ कल बताई थी कि फर्स्ट Carbon जो होता है उसके लिए हम मिथ यूज करते हैं, मिथ, है ना। सेकंड Carbon के लिए इथ यूज करते हैं, थर्ड के लिए प्रॉप, ब्यूट, पेंट, हेक्स, ठीक है। और अगर इनमें Carbon Carbon के बीच बॉन्डिंग सिंगल है या फिर फॉर्मूला फॉलो हो रहा है C N H two N plus two, तो ये होता है अल्केन। तो इसके आगे नंबर ऑफ Carbon कितने भी हों, अगर बॉन्डिंग सिंगल है तो उसके आगे आप एन लगा दोगे। फॉर एग्जांपल अगर एक Carbon है और सारी सिंगल बॉन्डिंग है तो एक Carbon में तो सिंगल बॉन्डिंग ही होगी, क्योंकि हमें बॉन्डिंग देखनी होती है बिटवीन Carbon Carbon, क्योंकि दूसरा Carbon ही नहीं है तो ऑब्वियसली सिंगल बॉन्ड ही कंसिडर किया जाएगा। तो एक Carbon का alkane is methane, methane. Okay, दो Carbon के लिए, दो Carbon के लिए वर्ड यूज होता है इथ, एंड क्योंकि Carbon Carbon के बीच में बॉन्डिंग है सिंगल, इसलिए यूज होगा एन इथेन।
Okay sir.
सिमिलरली अगर सारे बॉन्ड सिंगल हैं तो हम थर्ड Carbon के लिए यूज करेंगे प्रोपेन। तो इस तरीके से हमारे जो अल्केन ग्रुप के मेंबर्स हैं वो जुड़ते जाएँगे। और ये सब होमोलोगस हैं, आप थोड़ा चेक करके बताओगे। ये होमोलोगस भी हैं क्योंकि इनमें डिफरेंस जो है वो सी एच टू का है, ठीक है। तो ये हमारे पास में कुछ अल्केन हो गए। अगर सिमिलर वे में अल्कीन होते तो <clears throat> अगर मैं बात करूं फर्स्ट Carbon की, तो क्या मीथीन बन सकता है? कैसे? अ- अच्छा, मीथीन का मतलब क्या है? मीथीन का मतलब है कि Carbon एक है फर्स्टली तो, है ना, और ene, ene is alkene. Alkene का मतलब होता है कि Carbon Carbon के बीच जो बॉन्डिंग है वो कैसी बॉन्डिंग है? हाँ, जिनके बीच में Carbon Carbon के बीच में डबल बॉन्ड होता है। तो Carbon Carbon के बीच डबल बॉन्ड होगा तो अल्कीन बोलोगे, लेकिन अगर Carbon है एक तो डबल बॉन्ड कैसे हो सकता है Carbon Carbon के बीच?
Yes sir.
मीथीन इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। बात करता हूं इथीन की, तो क्या इथीन पॉसिबल है? बिल्कुल इथीन पॉसिबल है, क्योंकि दो Carbon है हमारे पास और डबल बॉन्ड लगा दिया इसके आसपास।
Yes sir.
और अब इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई करने के लिए आप मुझे बताओ, इस Carbon के पास अभी कितने और बॉन्ड्स एम्प्टी हैं, खाली हैं?
इसमें अभी दो और एटम्स जुड़ सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी देखो दो बॉन्ड्स तो यहाँ बने हुए हैं और दो और बना सकता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि टोटल चार बॉन्ड्स ये बनाएगा, हर Carbon फोर बॉन्ड्स बनाता है। तो दो ऑलरेडी बने हुए हैं Carbon के साथ, तो बाकी के दो और बनेंगे किसी और के साथ। तो फॉर एग्जांपल मैंने हाइड्रोजन के लिए यहाँ पर ऐड कर दिया, तो ये टोटल हमारे पास ये कंपाउंड बनेगा जिसको बोलेंगे इथीन। और अगर आप इसका फॉर्मूला देखो तो निकल करके आता है सी टू एच फोर। देखो सी टू और एच है चार हमारे पास, सी टू एच फोर। और फॉर्मूला से भी अगर हम चेक करें, अल्कीन का फॉर्मूला आपको पता होगा सी एन एच टू एन होता है।
Yes.
इस फॉर्मूला पे भी ये फिट बैठ रहा है ना हमारे पास। Then we have third carbon, we have is propene. तो प्रोपीन में क्या होगा, तीन Carbon होंगे और क्योंकि ईन है तो एक डबल बॉन्ड होगा, तो आपने एक डबल बॉन्ड लगा दिया एंड बाकी सारे फिल्ड होंगे विद हाइड्रोजन। ठीक है, एक डबल बॉन्ड चाहिए हमें, हर Carbon पे डबल बॉन्ड नहीं चाहिए। ठीक है, तो ये मैंने सही बनाया है जो बनाया मैंने, इस पे डबल बॉन्ड है, यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ बॉन्ड्स फाइव बना दिए हैं मैंने, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन मुझे इसमें से रिमूव करना पड़ेगा, तो ये हमारे पास में कंपाउंड बनेगा।
Okay sir. Yes sir.
एक बार इसको अगर हम फॉर्म वैसे देखें तो ये बनेंगे थ्री कार्बन्स और हाइड्रोजन हमारे पास में है सेवन सेवन।
Yes.
अच्छा एक चीज और है, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन एक्स्ट्रा लगाया हुआ है,
Yes sir.
है ना, इसका भी एक हाइड्रोजन रिमूव कर देते हैं अब। ठीक है, तो अब इसमें नंबर ऑफ बॉन्ड्स हर Carbon पे चार हैं और ये बनेगा सी थ्री एच सिक्स।
Yes.
ठीक है, हमारे फॉर्मूले से भी सी थ्री एच सिक्स बनेगा। तो ये इस तरीके से आप ईन यानी कि अल्कीन्स बनाओगे। अब बात करते हैं अल्काइंस की। ठीक है, तो अल्काइंस में क्या होता है, सिमिलर फैशन में अल्काइन जो होता है वो उसका जनरल फॉर्मूला है, उसका जनरल फॉर्मूला है C N H two N minus two. ठीक है, और <clears throat> तो आप मुझे बताओ कि क्या मीथाइन बन सकता है? Methane is possible,
No sir.
क्योंकि अल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होगा, Carbon Carbon के बीच में, एक Carbon के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगा, और methine is just single carbon, तो ट्रिपल बॉन्ड नहीं हो सकता, इसलिए मीथाइन नहीं पॉसिबल। इथाइन पॉसिबल है,
Yes sir.
Ethyne yes is possible, क्योंकि एक Carbon है, तीन बॉन्डिंग इसने Carbon के साथ कर ली और एक हाइड्रोजन के साथ, एक और हाइड्रोजन के साथ, तो ये बन गया इथाइन। ठीक है, हमारे इस स्ट्रक्चर से ये बना सी टू एच टू, और ये जो फॉर्मूला हमें हमें पता है इसके अकॉर्डिंग भी क्या बनेगा,
C two H two.
C two H two. तो ये हमारे पास इथाइन हो गया। Then will check for propyne. So propyne के लिए तीन Carbon बनाएँगे हम और एक पे ट्रिपल बॉन्ड लगा देंगे, तो यही बनेगा,
Yes sir.
है ना। <clears throat> एक बार इसको फॉर्मूले से भी जस्टिफाई कर लेते हैं। हमारे पास में ये है अ, तीन carbon and hydrogen, number of hydrogen we have is four. तो फॉर्मूले में देखते हैं, तीन Carbon है तो सिक्स माइनस टू फोर, तो ये फॉर्मूले में भी जस्टिफाई हो रहा है। तो ये हमारे पास अल्काइंस हो गए। तो आप अल्केन, अल्काइन और अल्कीन तीनों के बारे में समझ गए हो अच्छे से।
Yes sir.
इसमें से अल्काइन और अल्कीन ये दोनों अनसैचुरेटेड होते हैं एंड अल्केन इज सैचुरेटेड, ठीक है।
Okay.
ओके, आप मुझे पेंटाइन बताओ क्या ऐसे बनेगा, या पेंटाइन छोड़ो पेंटीन बताओ आप। तो ये हमारे पास पेंटीन का फॉर्मूला हो गया। And this pentene is like, आपने सुना होगा एक शैम्पू का नाम है पेंटीन, तो वो इसलिए है क्योंकि उस शैम्पू के अंदर यही कंपाउंड यूज होता है, ठीक है, Pantene, that is why its name is Pantene. Okay, तो इसके बाद में कुछ रिंग्स हैं हमारे पास।
Okay sir.
तो जो रिंग्स होती है ना उनमें ये फॉर्मूला वर्क नहीं करता। <coughs> सॉरी, फॉर एग्जाम्पल अगर आपने Carbon Carbon की छह रिंग बना ली, मतलब Carbon को यूज करते हुए छह Carbon की एक रिंग बनाई है आपने, तो उसमें ये जनरल फॉर्मूले अप्लाई नहीं होंगे, इसमें तो सारे सिंगल बॉन्ड है, सारे सिंगल बॉन्ड्स है ना।
Yes sir. Yes.
और आप मुझे बताओ हाइड्रोजन कितने होंगे इस Carbon के ऊपर, हाइड्रोजन कितने लगेंगे बताओ। हर Carbon के ऊपर दो ही हाइड्रोजन बॉन्ड्स लग सकते हैं, क्योंकि
Yes sir, तो ट्वेल्व हो जाएँगे ना हाइड्रोजन।
हाँ, तो मतलब हर Carbon के ऊपर दो हाइड्रोजन के बॉन्ड्स लगेंगे। तो इस तरीके से अगर हम देखते हैं तो ये होगा सी सिक्स एच ट्वेल्व। पर सी सिक्स एच ट्वेल्व को अगर मैं कंपेयर करूँ तो ये फॉर्मूला बनता है C N H two N, which is the formula for alkene, है ना।
Yes sir.
बट क्या ये अल्कीन है? यहाँ पर तो एक भी डबल बॉन्ड नहीं है, तो इसलिए ये अल्कीन नहीं है, ये सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं इसके अंदर।
Yes sir.
लेकिन क्योंकि ये फॉर्मूला क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि हमने जितना भी पढ़ा है वो सब हमने नॉर्मल ब्रांच के लिए पढ़ा है, हमने साइक्लिक कंपाउंड्स के लिए नहीं पढ़ा वो, ठीक है। और साइक्लिक कंपाउंड्स को हमें कुछ खास पढ़ना भी नहीं है, सिर्फ साइक्लिक कंपाउंड्स के बारे में मैंने आपको जस्ट हिंट दे दिया, इतना ही जानना है साइक्लिक कंपाउंड्स। तो ये साइक्लिक कंपाउंड है जिसमें एक रिंग कंप्लीट हो जाती है और इस ये फॉर्मूला नॉर्मल फॉर्मूला को रिजेंबल नहीं करता, ठीक है।
ऐसी ही एक रिंग होगी, एक रिंग आपने सुनी होगी बेंजीन, ठीक है।
Okay sir.
अभी अगर नहीं भी सुनी है तो आप इलेवन ट्वेल्थ में इसको बहुत ही ज्यादा सुनोगे, ठीक है, बेंजीन को। तो ये बेंजीन होता है, हर ऑल्टरनेट Carbon के ऊपर डबल बॉन्ड होता है, तो दिस इज बेंजीन रिंग, ठीक है।
Okay.
Then we have a very important, बोलो।
Sir sir और ये जो रिंग्स वाले कंपाउंड है उसमें सारे अल्कीन वाले हो जाएँगे?
नहीं, वो अल्कीन नहीं है, वो उसको, वो अल्कीन नहीं है, उसको हम वैसे अल्केन में ही काउंट करेंगे, लेकिन ये होता है साइक्लो अल्केन। तो अगर इसका नाम मुझे देना भी पड़े तो दिस इज साइक्लोहेक्सेन। तो हेक्सेन अगर होता तो नॉर्मल ब्रांच होती, पर यह है साइक्लोहेक्सेन, ठीक है।
Okay sir.
बट ये आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है, बस इन्होंने बुक में मेंशन किया हुआ है, इस पर बेस कोई क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन फिर भी आप इसको ध्यान रखना, ठीक है। This is cyclohexane.
Okay sir.
<clears throat> Okay, अब एक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको बोलते हैं हम लोग फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं? फंक्शनल ग्रुप वो वाले ग्रुप्स होते हैं जिनको आप किसी भी हाइड्रोकार्बन में अगर लगा दोगे तो ये अपनी प्रॉपर्टी उसमें इम्प्लांट कर देते हैं या अपनी प्रॉपर्टी को शो करने लग जाते हैं। तो ये जिस भी हाइड्रोकार्बन के साथ अटैच हो जाएँगे ये अपनी प्रॉपर्टी उसके अंदर शो करने लगेंगे, ठीक है। Hydrocarbon,
Okay
functional group F G, ठीक है। तो फंक्शनल ग्रुप प्लस हाइड्रोकार्बन, तो जब ये जुड़ जाते हैं तो ये प्रॉपर्टी शो करते हैं फंक्शनल ग्रुप वाले की ही। तो फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास में एक अल्केन था मीथेन, एक मेरे पास में था ईथेन एंड एक मेरे पास में था प्रोपेन। इनमें से क्या किया मैंने, सब में से एक एक हाइड्रोजन को मैंने कम किया और उस हाइड्रोजन की जगह मैंने लगा दिया उसमें एक OH ग्रुप, ठीक है। एक एक हाइड्रोजन को मैंने कम किया और उसकी जगह मैंने लगा दिया OH ग्रुप। ये जो OH ग्रुप है ये अल्कोहल ग्रुप है। तो अब ये जितने भी कंपाउंड्स हैं तीनों, ठीक है, अभी तक ये था मीथेन, ईथेन और प्रोपेन, अब इन सब की प्रॉपर्टी जो होगी वो सिमिलर हो जाएगी, एक जैसी हो जाएगी and will be having the property of alcohol group. Okay,
okay sir.
basically हमें जो हाइड्रोकार्बन पढ़ने हैं उसमें से फर्स्ट, सॉरी, हमें जो फंक्शनल ग्रुप पढ़ने हैं उसमें से first one is halo group. तो this is halo group. Halo इसलिए क्योंकि ग्रुप नंबर 17 के जितने भी एलिमेंट्स हैं उसको हम हैलोजन्स बोलते हैं और उसके अंदर आते हैं क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन एटसेट्रा। तो हमें क्लोरीन और ब्रोमीन जब ऐड करेंगे हम, या आयोडीन भी ऐड करेंगे तो उसको हम हेलो बोलते हैं, ठीक है।
तो chlorine, bromine, iodine, these all are halo groups. तो हम क्लोरीन के लिए वर्ड यूज करते हैं क्लोरो, आयोडीन के लिए आयोडो एंड ब्रोमीन के लिए ब्रोमो, ठीक है। तो क्लोरो,
और
ब्रोमो एंड आयोडो, ये वर्ड्स हम यूज करते हैं, ठीक है। सफिक्स वो चीजें होती हैं जो हम वर्ड के पहले लगाते हैं। तो अगर एक वर्ड है हमारे पास, उसके पहले जो लगेगा that is suffix, oh sorry sorry that is prefix, and जो भी चीजें हम बाद में लगाते हैं वर्ड के उसको बोलते हैं हम सफिक्स, ठीक है।
prefix होगा ना?
तो प्रीफिक्स कुछ हम, जब हम फंक्शनल ग्रुप देखते हैं तो फंक्शनल ग्रुप में कुछ जगह ऐसी होती है जहां पर हम प्रीफिक्स यूज करते हैं एंड कुछ जगह पर हम सफिक्स यूज करते हैं। तो फॉर एग्जांपल जितने भी हैलोजन फंक्शनल ग्रुप्स हैं उसमें हम प्रीफिक्स का जनरली यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मुझे कंपाउंड बनाना है C two H five O H, O H नहीं सी एल, ठीक है, एक हाइड्रोजन हटाया एंड क्लोरीन लगाया, तो यहाँ पर जो वर्ड यूज होगा दैट वुड बी, क्लोरीन के लिए वर्ड क्या यूज होता है मैंने बताया था आपको भी,
Sir chloro.
क्लोरो। तो क्लोरो एंड ये जो कंपाउंड था इसका नाम क्या था जो पहले ये कंपाउंड था,
Sir ethane.
ईथेन, तो this would be chloro ethane, ठीक है। आपने ईथेन से हाइड्रोजन हटाया, उसमें क्लोरीन लगाया, इसलिए अब ये हो गया chloro ethane, okay.
Okay sir. Okay.
Similarly अगर ये ब्रोमीन होता तो आप लगा देते इसमें ब्रोमो ईथेन, ठीक है। <clears throat> तो ये जो क्लोरीन या ब्रोमीन या आयोडीन हो, तीनों का फंक्शन सेम तरीके से ही होगा। इनके नाम के आगे बस आप क्लोरो, ब्रोमो और आयोडीन लगा देना। और ठीक है, इसके अलावा सेकंड हमारे पास में है alcohol family, alcohol group. Alcohol group में लास्ट में या Carbon के साथ में एक OH ग्रुप जुड़ जाता है, ठीक है। तो OH ग्रुप जुड़ने से उसकी प्रॉपर्टी अल्कोहल जैसी हो जाती है। For example C two H five O H, this one is, अच्छा इसमें, इसमें जो हम नेमिंग करते हैं, पहली बात तो इसकी प्रॉपर्टी अल्कोहल की हो गई, OH ग्रुप की, OH group is alcohol group, ठीक है।
Okay.
तो इसकी सारी प्रॉपर्टी अल्कोहल जैसी हो गई। देन, अ, इसका जो नेम है, अगर हम इसका नेम देखें तो वो होगा, इसमें अगर हम देखते हैं, अ, रूल, तो जो OH फैमिली है इसके लिए हम हमेशा लगाते हैं सफिक्स। सी टू एच सिक्स, ये कंपाउंड को पहले क्या बोलते थे,
Ethane.
ईथेन, और क्योंकि लास्ट में अब ऑल जुड़ेगा तो ये बन जाएगा इथेनॉल, ठीक है।
Ethanol.
वैसे ही अगर ये होता सी फाइव एच, मुझे एक अल्केन बताओ Carbon जिसमें पांच हो,
सर रिपीट कर सकते हो?
एक अल्केन जिसमें Carbon पाँच है,
Sir C five H twelve का।
C five H twelve, okay.
Pentane.
अब यहाँ पर <clears throat> अगर मुझे इसमें OH को ऐड करना है तो हाइड्रोजन हो जाएँगे 11 और लास्ट में जुड़ जाएगा OH, तो इसका नाम हो जाएगा, सबसे पहले ये था पेंटेन, लेकिन इसका नाम हो जाएगा pentanol.
Yes sir.
Okay, easy है,
Yes.
तो this is pentanol. Okay, so next one is aldehyde. Aldehyde is C H O group. So aldehyde में जो, जो भी हाइड्रोकार्बन है उसके लास्ट में ग्रुप जुड़ता है सी एच ओ। इसको मैं ऐसे लिखूं या इसको मैं ऐसे लिखूं, ये एक ही बात होती है, ठीक है। तो इनको ऐसा मत सोचना ये अलग कंपाउंड है, ये दोनों चीजें बिल्कुल सेम है, ठीक है। इसको ओपन करके लिखोगे तो ऐसे लिखा जाएगा, तो सी एच ओ लिखें या C double bond O along with H, तो ये दोनों सी एच ओ ग्रुप है।
Okay sir.
और इसको ये है एल्डिहाइड ग्रुप, और एल्डिहाइड ग्रुप के लिए जो सफिक्स जुड़ता है यानी लास्ट में जो वर्ड जुड़ता है वो जुड़ता है अल, ए एल अल, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूँ इसी की सी टू एच फाइव और अगर इसके साथ में जुड़ा हुआ है सी एच ओ, तो इसका नाम बताओ आप मुझे।
Ethanal.
ओके, अब यहाँ पर एक चीज है जो सोचने वाली है, वो ये है कि यहाँ पर अब मैं अगर Carbon को गिनूं, टोटल नंबर ऑफ कार्बन्स, तो कितने हैं आप बताओ?
Sir three.
Total number of carbon is 3, तो this is not ethanal, this is propanal, ठीक है।
Okay sir.
तो यहाँ पर क्योंकि Carbon जो है वो फंक्शनल ग्रुप का भी काउंट होता है, that is why this is propanal.
Okay.
तो अगर मैं बात करता हूँ methanal, is it possible to form methanal? Methanal,
No sir.
okay, why it is not possible? Actually it is possible because methanal, null means you are adding group C H O, and क्योंकि एक Carbon ऑलरेडी हो चुका है तो और कोई Carbon इसमें नहीं लगेगा, तो बस वैलेंसी सेटिस्फाई करनी है, which is अगर आप एक हाइड्रोजन लगा दोगे तो वैलेंसी सेटिस्फाई हो जाएगी। तो methanal is H C H O. अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखो तो Carbon डबल बॉन्ड ओ, इसके साथ में एक हाइड्रोजन यहाँ है और एक हाइड्रोजन <coughs> सॉरी यहाँ है, this one is methanal. Okay, and other जो इसका फैमिली ग्रुप होगा उसमें आएगा ये, दो Carbon, तो C C double bond O H, this is C H O, and इसकी वैलेंसी को बस हमें सेटिस्फाई कर देना है, जो कि तीन हाइड्रोजन लगाने से सेटिस्फाई हो जाएगी। So this is second al we have, and second al is ethanal, ठीक है।
Okay sir.
ओके, देन इसी तरीके से आगे भी बनेंगे। एंड इसके बाद में आते हैं कीटोन ग्रुप्स पर। कीटोन ग्रुप में बस एक खास बात है कि कीटोन ग्रुप हमेशा बीच में होते हैं, यानी कीटोन के दोनों तरफ आपको Carbon होने चाहिए, वरना कीटोन बन नहीं सकता। तो कीटोन में अगर आप देखो यहाँ पर तो, अ, दोनों तरफ बॉन्डिंग खाली है, यहाँ पर भी एक यहाँ पर भी है, तो इसका मतलब ये हमेशा बीच में लगेंगे। तो आप मुझे बता सकते हो minimum number of carbon that are, minimum number of carbon that are required to form a ketone group, to form a compound with ketone.
Sir, sir, um, two carbon.
Okay, three carbons, क्योंकि देखो एक Carbon तो ये ऑलरेडी है ही, इसके अलावा दो Carbon और हमें रिक्वायर्ड होंगे, तब जाके हमारा कोई भी कीटोन ग्रुप बन सकता है। तो कीटोन ग्रुप बनाने के लिए टोटल नंबर ऑफ कार्बन्स जो है वो मिनिमम थ्री रिक्वायर्ड होते हैं। तो यानी कि कीटोन जब भी बनेगा वो ना तो मीत, अच्छा कीटोन के लिए, कीटोन के लिए लास्ट में जो जुड़ता है वर्ड सफिक्स वो यूज होता है ओन, ओ एन ई ओन, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं मीथेनॉन, तो मीथेनॉन पॉसिबल है क्या?
No sir.
इथेनॉन पॉसिबल है क्या?
No sir.
ठीक है, propanone is the minimum that is possible for ketone groups. तो प्रोपेनॉन बन सकता है क्योंकि तीन Carbon आर रिक्वायर्ड, क्योंकि बीच में लगेगा ओन कीटोन हमेशा, तो क्योंकि बीच में लगेगा इसलिए तीन Carbon से ही इसकी शुरुआत होगी, तो कीटोन ये हो गया, ठीक है।
Okay sir.
इसी तरीके से आप और बना लोगे, जैसे ब्यूटेनॉन, तो ब्यूटेनॉन में क्या होगा, चार Carbon होंगे जिसमें एक बीच में कहीं पर भी सी डबल बॉन्ड ओ होगा, ठीक है।
Yes sir. Okay sir.
And the last functional group is carboxylic acid. Carboxylic acid वो ग्रुप्स होते हैं जिसके, अ, पास फंक्शनल ग्रुप जो होता है वो होता है C double bond O H, ठीक है। C double bond O H जिसके पास में भी ये होता है उसको बोलते हैं हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड, और इसके लिए यही, अ, सफिक्स यूज होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो कि यहाँ पर एक Carbon है और एक C double bond O H है, ये सी ओ ओ एच और C double bond O O H, ये दोनों चीजें सेम है, ठीक है। ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो C double C bond with C O O H, इसकी वैलेंसी को यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये हमारे पास में है C H three C double bond O H. तो इसका जो नाम होगा, यहाँ पर नंबर ऑफ Carbon कितने हैं,
So two.
Two, so this will be eth. And ये आ, क्योंकि कार्बोक्सिलिक है, कार्बोक्सिलिक के लिए जो वर्ड यूज होता है वो होता है ओइक एसिड, ठीक है। कार्बोक्सिलिक के जो सफिक्स जो यूज होता है दैट इज ओइक एसिड।
Okay sir.
तो दिस इज इथेन, और क्योंकि सिंगल बॉन्ड्स है Carbon Carbon के बीच में तो इथेनो, ये इथेन लिखने वाले थे इसको, पर अब इथेन लिखने की बजाय इथेनोइक लिखेंगे, लास्ट में ओइक जोड़ेंगे तो इथेनोइक एसिड,
Okay sir.
ठीक है। So this is ethanoic acid. <coughs> Similarly ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है इथेनोइक एसिड। और सिमिलरली अगर तीन Carbon होते और Carbon Carbon के बीच डबल बॉन्ड होता, एक Carbon के बीच डबल बॉन्ड एंड बाद में सी ओ ओ ओ एच है, ठीक है, सी ओ ओ एच, इसकी वैलेंसी अब हो गई है फुल, ठीक है। तो इसका नाम क्या होता, क्योंकि Carbon तीन है प्रॉप, लेकिन एक डबल बॉन्ड है इसलिए प्रोपीन, और फिर ओइक है तो प्रोपिन, प्रोपिनोइक एसिड,
Okay sir.
ठीक है। तो दिस इज प्रोपिनोइक एसिड। तो इस तरीके से आप फंक्शनल ग्रुप्स को देखोगे, इनके नाम इस तरीके से लिखोगे। तो फंक्शनल ग्रुप का नॉमेनक्लेचर मैं आपको बता चुका हूँ। थोड़ा सा नॉमेनक्लेचर, अ, इनका भी देख लेते हैं जो नॉर्मल हमारे हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। तो नॉमेनक्लेचर के लिए आपको जो बातें ध्यान रखनी है वो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि सबसे बड़ी चेन इसमें कौन सी बन रही है। तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि Carbon की सबसे बड़ी चेन, सबसे, सबसे लंबी चेन इसमें कौन सी बनेगी, वो उसको आप मेन चेन मानोगे। तो आपको एक मेन चेन आइडेंटिफाई करनी है जो कि डिपेंड करेगी इस चीज पे कि कित-, सबसे बड़ी चेन कौन सी बन रही है। पहली चीज ये, पहला रूल आप ये ध्यान रखोगे। देन आप Carbon की जो भी नंबरिंग करोगे, अभी मैं बताऊंगा नंबरिंग क्यों करनी है, जो भी नंबरिंग करोगे वो वहां से करोगे जहां से मिनिमम नंबरिंग बैठ रही हो, ठीक है। इस चीज को भी अभी एक्सप्लेन करूंगा मैं। तो सबसे पहले आपने आइडेंटिफाई किया कि सबसे लंबी चेन, सबसे बड़ी चेन कौन सी है। अ, एक कंपाउंड का एग्जांपल लेते हुए ये काम करते हैं। मान लो ये है, ठीक है, मैं हाइड्रोजन नहीं लगा रहा, जहां जहां पर भी वैलेंसी कम पड़ रही होगी वहां हाइड्रोजन ऑटोमेटिकली लगा हुआ है, ठीक है। तो इसमें, अ, एक क्लोरीन जोड़ देते हैं यहाँ पर। तो अगर इसका नाम रखना है तो इसका नाम तो सिंपली हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका नाम,
Sir chloropentane.
क्लोरोपेंटेन, ठीक है। <clears throat> तो इसका नाम तो सिंपली हो गया क्लोरोपेंटेन, ठीक है। लेकिन अगर ये क्लोरीन यहाँ नहीं होता, रादर ये क्लोरीन होता ऑन दिस Carbon, तब इसका नाम अगर हम क्लोरोपेंटेन रखते हैं तो इसमें और पहले वाले में डिफरेंस क्या रह जाएगा। तो इसलिए हमने इसका नाम जो रखा ना, वो इसका नाम हम रखेंगे नंबर ऑफ Carbon बताते हुए, तो कौन से नंबर के Carbon पे ये है, ठीक है। एक Carbon और हम इसमें ऐड कर लेते हैं यहाँ पर। अब अगर इसका मुझे नाम रखना है तो आप देखो, सबसे पहले तो इसमें एक बड़ी सबसे मेन चेन कौन सी है, तो इसमें तो यहाँ पर एक ही चेन है, इसलिए मेन चेन यही कंसिडर की जाएगी। अभी मैं ये भी बताऊंगा मेन चेन और ब्रांच चेन में क्या डिफरेंस होता है। पर इसकी नंबरिंग अगर हम देखें तो अगर मैं यहाँ से नंबरिंग चालू करता हूँ वन टू थ्री, तो ये क्लोरीन आया थर्ड नंबर पे, ठीक है। लेकिन अगर मैं नंबरिंग यहाँ से शुरू करूं, मैं नंबरिंग कहीं से भी शुरू कर सकता हूँ, लेफ्ट से भी और राइट से भी। अगर मैं नंबरिंग यहाँ से शुरू करता हूँ तो नंबरिंग बैठेगी वन टू थ्री एंड फोर। तो यहाँ से अगर मैं शुरू करूंगा तो क्लोरीन पे आएगा नंबर फोर। शॉर्टेस्ट कहाँ से पड़ रहा है? यहाँ से, इसलिए मैं नंबरिंग यहाँ से स्टार्ट करूंगा। तो जहां से शॉर्टेस्ट पड़े नंबरिंग वहां से स्टार्ट करोगे। मेन चेन को ही, लॉन्गेस्ट चेन को मेन चेन लेके चलोगे। इसका भी एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो ये एक चेन है, ठीक है। तो इसमें अब मेन चेन, इसमें जो मेन चेन है वो या तो आप कंसिडर कर सकते हो इसको और इसको मान सकते हो कि ये ब्रांच है, ठीक है, ये इसकी ब्रांच है, ये मेन चेन है। लेकिन इसके अलावा आप एक काम ये कर सकते हो कि आप मेन चेन मान सकते हो यहां से लेकर यहां तक, इसको मेन चेन मान लो और ये ब्रांच हो जाएगी। तो इन दोनों में से मेन चेन आपके अकॉर्डिंग किसको लेना चाहिए, सेकंड वाले केस को या फर्स्ट वाले केस को?
सर सर सेकंड वाले केस में।
तो सेकंड, क्योंकि सेकंड वाले केस में जो नंबर ऑफ कार्बन्स हैं वो मैक्सिमम है, इस वजह से हम इसको एक मेन चेन कंसिडर करेंगे, और चाहे वो हमारे किसी भी डायरेक्शन में हो, ठीक है। इसको ही एक और तरीके से मैं बनाता हूं, Carbon Carbon, एक और Carbon, देन यहाँ वी हैव Carbon, यहाँ Carbon, और यहाँ पर एक Carbon है। तो अगर आप इसको कंसिडर करो तो यहाँ पर जो मेन चेन है, मेन ब्रांच है, वो ये पूरी है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये, और ये ब्रांच है। तो हमें सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है which one is the main chain, और इसको आइडेंटिफाई करना सिंपल है, longest chain is the main chain. और secondly we have to identify minimum numbering. तो मिनिमम नंबरिंग कहाँ से आ रही है, हमें उस साइड से ही नंबरिंग स्टार्ट करनी है। तो ये दो चीज़ों का ध्यान रखते हुए हम नॉमेनक्लेचर को स्टार्ट करते हैं, और उसके बाद में <clears throat> हम देखते हैं कि हमारे पास में और क्या-क्या चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है या नहीं है, हमारे पास में डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड है या नहीं है, ठीक है। इन चीज़ों को देखते हैं और उसके अकॉर्डिंग नाम रखते हैं। अब हम इसके ना कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं और एग्जाम्पल के बेसिस पे नॉमेनक्लेचर को हम समझेंगे, ठीक है। चल ओके, एक बार आइसोमर भी मैं बता देता हूँ आपको।
तो आइसोमर की अगर बात की जाए तो हमें <clears throat> एनसीईआरटी का क्वेश्चन दिया हुआ है that we have how many isomers we have of pentane. Pentane के कितने आइसोमर्स पॉसिबल हैं? Pentane is simply five carbons, all single bonds, right?
Yes sir.
जहां पर भी ना इसकी वैलेंसी सेटिस्फाइड नहीं है वहां पर ऑटोमेटिकली हाइड्रोजन फील्ड है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर तीन है, यहाँ पर दो, दो, दो एंड यहाँ पर तीन। तो ये पेंटेन है हमारे पास। तो एक तो हमारे पास यही पेंटेन हो जाएगा। स्ट्रक्चरल आइसोमर्स मींस कितने तरीके के स्ट्रक्चर्स पॉसिबल हैं ऑफ पेंटेन। तो पेंटेन के स्ट्रक्चर, पहला तो ये स्ट्रक्चर हो गया, दूसरा स्ट्रक्चर हो जाएगा Carbon पांच Carbon और उसमें तीन Carbon और उसमें एक यहां पर Carbon है और एक Carbon यहां पर है। तो ये पहले वाले से डिफरेंट है या नहीं है, आप मुझे ये बताओ।
Sir compound same ही है बट सिर्फ
नहीं, स्ट्रक्चर,
यस सर स्ट्रक्चर सेम है बट डिफरेंट तरीके से शो किया है।
हाँ, तो जिनके ना, जिनके फॉर्मूले सेम होते हैं, जिनका सब कुछ सेम होता है लेकिन उनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, उनको बोलते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर्स। तो structural isomers are those compounds having same formula but different structure is called structural isomers. और उनके स्ट्रक्चर चेंज होने की वजह से उनकी प्रॉपर्टीज भी चेंज हो जाती हैं। तो अगर बात करूं इसकी, ये भी पेंटेन है, ये भी पेंटेन है, लेकिन इन दोनों की प्रॉपर्टीज डिफरेंट है बिकॉज इन दोनों के स्ट्रक्चर डिफरेंट है। ठीक है, तो ये स्ट्रक्चरल आइसोमर्स है। और भी आइसोमर एक बनेगा इसमें, सोच के बताओ और किस तरीके से हो सकता है। <clears throat> देखो <clears throat> यहां पर जो मेन चेन है वो कितने Carbon की है फर्स्ट वाले केस में?
Sir five.
फाइव। सेकंड केस में मेन चेन कितने Carbon की है?
Five.
Main chain, this one is the main chain only,
Okay sir three.
three, and this, this is branch, this is branch. तो थ्री, uh, मेन चेन थ्री Carbon की, मेन चेन फाइव Carbon की, तो मेन चेन फोर Carbon की बची हुई है ना अभी।
Yes sir.
तो एक बार हम बनाते हैं मेन चेन चार Carbon की और एक Carbon को हम इसमें से कहीं पर भी लगा देते हैं। मान लो मैंने यहां पर लगा दिया, तो क्या ये भी पेंटेन है?
Okay sir. Yes sir.
Yes it is. Similarly अगर मैं बनाता हूं carbon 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 and मैं यहां पर Carbon एक और ऐड करता हूं, तो ये भी पेंटेन है फॉर श्योर। तो ये चीज और ये चीज डिफरेंट है या सेम है?
Same है सर।
दिस इज सेम, ठीक है, क्योंकि आप इसको यहां से देखो या इसको यहां से देखो, ये सेम चीज है, ठीक है। और इसको मैं और एक और एंगल से बनाऊं अगर, ये तो क्या ये डिफरेंट चीज है?
Yes sir.
तो ये डिफरेंट नहीं है। ये क्यों डिफरेंट नहीं है
इसमें तो मेन चेन ओके सर समझ आ गया।
बताओ?
सर अ, इसमें भी same main chain four carbon की और एक ब्रांचेस उसकी तरह।
हाँ, इसमें जो मेन चेन है वो ये है, ठीक है, और वो की जो कि फोर Carbon की है, और सेकंड Carbon पे एक और Carbon लगा हुआ है, जो कि यही सेम चीज है।
Yes sir.
मेन चेन चार Carbon की और सेकंड Carbon पे एक एडिशनल ब्रांच लगी हुई है, ठीक है। तो स्ट्रक्चरल आइसोमर्स ऑफ पेंटेन तीन पॉसिबल हैं, ठीक है। इनके नाम भी याद रखना क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जो नॉर्मल ब्रांच, जो नॉर्मल चेन है जो मैंने पहले बताया था, ये नॉर्मल पेंटेन है, इसलिए इसको बोलते हैं normal pentane.
Okay.
<coughs> Sorry, then ये जो हमारे पास में है, अ, ये वाला केस, ये वाला, इसको बोलते हैं ब्रांच, ब्रांच्ड पेंटेन और, और ब्रांच पेंटेन, और इसको एक और नाम से भी जाना जाता है आइसोपेंटेन, ठीक है।
ओके.
और ये जो थर्ड वाला है, क्योंकि ये है एक न्यू स्ट्रक्चर, इसलिए इसको बोलते हैं न्यू इन द सेंस जो मॉडर्न स्ट्रक्चर है, इसलिए इसको बोलते हैं नियोपेंटेन, ठीक है।
Okay sir.
तो ये तीन आइसोमर्स पेंटेन के पॉसिबल हैं। इस पर्टिकुलर एग्जांपल को जरूर याद रखना। आइसोमर तो आप बना लोगे सबके, लेकिन इसका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी के बुक में दिया हुआ है, प्लस इसके नेम्स भी हैं बुक में। तो normal pentane, isopentane and neopentane, these three isomers, structural isomers are possible for pentane, ठीक है।
Okay sir अगर कोई दूसरा हुआ जैसे कि ब्यूटेन और समथिंग तो उसमें नेमिंग कैसे होगी?
हम्म। आप एक बार ट्राई करो कि ब्यूटेन के कितने बनेंगे,
ओके.
अभी ट्राई करो इसको। तो एक नॉर्मल वाला बताओ सबसे पहले क्या होगा।
Okay. सर फोर Carbon एक चेन में होंगे।
Okay, and then next one,
sir अ, फिर मेन चेन जिसमें थ्री हो और एक ब्रांच वाला Carbon हो वो।
okay and
सर um, जिसमें मेन चेन टू Carbon की हो वो।
और मेन चेन के बाद बाकी Carbon दो,
Yes sir.
नहीं बाकी Carbon दो कहाँ लगाने हैं,
सर um, सर अ, दोनों Carbon के लाइक ब्रांच में एक एक।
This way.
Yes sir.
तो क्या ये एक सिंगल मेन चेन नहीं हो गई ऐसे? अगर आप इनको थ्री डी में समझो और इन Carbon को आप दोनों तरफ से खींच करके इनको स्ट्रेट कर दो, यहाँ से खींच के, यहाँ से खींच के, तो ये तो ये वाला स्ट्रक्चर हो जाएगा।
Yes sir.
है ना?
Yes sir.
तो ये और ये दीज आर सेम थिंग्स. तो ब्यूटेन के दो ही स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बन पाते हैं, ठीक है।
Okay sir.
तो इस तरीके से आप स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बना लोगे। हेक्सेन के ट्राई करना घर से, क्योंकि हेक्सेन के काफी बनते हैं, तो इसलिए आप हेक्सेन के ट्राई करना, ठीक है।
और सर अम, इन इनके नेम्स कैसे लिखेंगे?
सबके नेम्स आपको नहीं लिखने हैं, आपको सिर्फ स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बनाने हैं। नेम आपको सिर्फ पेंटेन वाले के ध्यान रखने हैं, क्योंकि ये आपकी बुक में है। अदर किसी और स्ट्रक्चरल आइसोमर के नेम आपकी बुक में नहीं है, तो इसलिए आप सिर्फ इनके नेम याद रखोगे, ठीक है।
Okay sir.
Okay, then what will be the formula and electron dot structure for cyclopentane. Cyclopentane का एक इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर और फॉर्मूला। तो साइक्लो के लिए मैंने आपको बताया था कि साइक्लो का जो फॉर्मूला होता है वो होता है अल्कीन वाला सेम फॉर्मूला। तो अगर साइक्लोपेंटेन की बात करनी है तो सी फाइव एच टेन ये साइक्लोपेंटेन का फॉर्मूला होगा, साइक्लोपेंटेन, क्योंकि साइक्लो अल्केन का फॉर्मूला मैं लिख देता हूँ, साइक्लो अल्केन का formula is same as alkene का फॉर्मूला।
Okay.
ओके,
Okay sir.
तो <clears throat> ये ये साइक्लोपेंटेन का फॉर्मूला है। एंड अगर इसके इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर की बात की जाए तो पाँच Carbon, एक दो तीन चार पाँच, तो अब आपको इस तरीके से हर Carbon के बाहर चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इस तरीके से आप चार इलेक्ट्रॉन शेयर कर दोगे। साइक्लो अल्केन है तो यानी सारे सिंगल बॉन्ड होंगे, तो एक एक बॉन्ड यहाँ पर आप इस तरीके से इनके बीच में बना दोगे और जो बच जाता है उसके बीच में आप हाइड्रोजन हाइड्रोजन को लगाते जाओगे। तो इस तरीके से ये बन जाएगा आपका साइक्लोपेंटेन, ठीक है।
Okay sir.
मैंने काफी बेकार स्ट्रक्चर बनाया है, पर आप समझ गए किस तरीके से बनाना है।
Yes sir.
तो ये साइक्लोपेंटेन आपका बन जाएगा, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन फिर भी जस्ट अगर आ जाए तो ठीक है।
Okay.
Then draw the structure of the following compounds. Ethanoic acid, ethanoic acid का <clears throat> स्ट्रक्चर बनाना है। Ethanoic acid is, eth means दो carbon, oic means one of these is C double bond O H and बाकी तो एक सिंगल बॉन्ड लगेगा, इसमें हाइड्रोजन लगेंगे तीन, ये बन गया ethanoic acid. Okay,
Okay sir.
C H three C double O H. Then bromopentane, bromopentane is पाँच Carbon एंड लास्ट में bromine.
Okay. Okay.
Butanone, butanone is four carbon, और क्योंकि नॉन है एक डबल बॉन्ड और यानी कि एक सीओ जुड़ेगा जो कि बीच में होगा, तो किसी को भी सीओ बना दिया, बाकी के तीन जो है वो Carbon लग गए, तो this one is butanone.
Okay.
Hexanal is छह Carbon, तीन चार पाँच छह, और लास्ट वाला सी एच ओ होना चाहिए, इसलिए लास्ट वाले को सी एच ओ बना दिया, बाकी सब में single bond, this is hexanal.
ओके,
Okay sir.
अब इसमें एक है ब्रोमोपेंटेन, इसके आपको आइसोमर बनाने हैं, तो ये आप मुझे बना के नेक्स्ट क्लास में दिखाओगे, ब्रोमोपेंटेन,
Okay sir.
ब्रोमोपेंटेन, ठीक है। तो इसके आप बनाना क्या क्या बन सकते हैं। Then, uh, chemical properties of carbon compounds देख लेते हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज जो है Carbon compounds की वो क्या क्या हैं। अभी तक हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज जनरली देखी हैं। केमिकल प्रॉपर्टीज की अगर बात की जाए तो कंबशन, जैसे कि Carbon compounds जो होते हैं वो बहुत अच्छे फ्यूल होते हैं, मतलब इनकी जो बर्निंग कैपेसिटी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, इनको हम जलाएँ तो बहुत अच्छी कैलोरीफिक वैल्यू हमें मिलती है। तो Carbon को जलाते हैं, जलाने का मतलब होता है ऑक्सीजन से रिएक्शन, सिंपल। तो Carbon डाइऑक्साइड निकलती है और साथ में एनर्जी निकलती है। एनर्जी को हम ट्रायंगल से दिखा सकते हैं। देन अगर हम मीथेन को जलाते हैं, हाइड्रोकार्बन है मीथेन और सिंगल बॉन्ड है, इसका मतलब ये अल्केन है, और आपको मैंने बताया था कि सैचुरेटेड कंपाउंड्स को जलाते हैं तो वो बहुत ईजिली जलते हैं, उनमें कोई फ्लेम वगैरह उतनी नहीं निकलती और क्लियर फ्लेम होती है और एनर्जी और साथ में एच टू ओ।
Okay sir.
एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि बताओ मीथेन गैस को जलाना या फिर एलपीजी या फिर सीएनजी क्यों क्लीन फ्यूल है। ये क्लीन फ्यूल इसलिए है क्योंकि देखो ये है आपका मेनली जो एलपीजी सीएनजी होता है, अगर आप इसको भी यूज करो तो ये भी वही काम करेगा। तो अगर आप देखो सीएनजी में जनरली यूज होता है, तो अगर ये, अगर ये बर्न हो रहा है इन एयर तो Carbon डाइऑक्साइड एंड वाटर ये दो कंपाउंड्स रिलीज हो रहे हैं, दोनों ही नेचर के लिए हार्मफुल नहीं है। Carbon dioxide is normal carbon dioxide which will lead to global warming a little bit, लेकिन ये कोई पॉल्यूशन करने वाला एजेंट नहीं है CO2, and H2O भी पॉल्यूशन क्रिएट नहीं करता। तो इसलिए ये दोनों ही कंपाउंड्स, बाई जो बाई प्रोडक्ट्स हैं ये क्लीन है, ये एज सच बहुत पॉल्यूशन क्रिएट नहीं करते हैं, तो इसलिए इसको बर्न करना, uh, is, uh, like clean to environment. इसके बाद में अल्कोहल वाला एक ग्रुप है, इसको अगर हम बर्न करते हैं तो ये भी Carbon डाइऑक्साइड बनाता है, एच टू ओ बनाता है और एनर्जी रिड्यू-, अ, रिलीज करता है, ठीक है। तो यानी Carbon compounds को जब हम बर्न करते हैं तो वो Carbon डाइऑक्साइड बनाएँगे, एच टू ओ बना सकते हैं और हीट जरूर देंगे। इसलिए जितने भी फ्यूल होते हैं उन सब में Carbon यूज होता है, मतलब उन सब में Carbon होता ही है जनरली, ठीक है। किसी किसी में नहीं होता, जैसे हाइड्रोजन, अगर लिक्विड हाइड्रोजन को जलाओगे तो वो अलग चीज है, but carbon compounds are very good fuel, okay.
Okay sir.
और इसमें भी मैं ये चीज आपको बता चुका हूँ कि saturated hydrocarbons burn easily without giving any, uh, smoky flame, whereas unsaturated hydrocarbons burn with giving a yellow flame with lots of smoke etcetera, right. <coughs> Sorry.
Okay.
देन ऑक्सीडेशन, तो ये ना रिएक्शन एक याद रख लेना, इसके लैब बेस्ड क्वेश्चन इस पे आते हैं। तो आप जब भी किसी अल्कोहल को, जब भी आप किसी अल्कोहल को एल्केलिन KMnO4 के साथ रिएक्ट करोगे, alkaline KMnO4 along with heat, या तो आप एल्केलिन KMnO4 use करो और you can also use acidified K2Cr2O7, acidic K2Cr2O7। इन दोनों में से आप कोई भी एक चीज यूज कर लो, इधर एल्केलिन KMnO4 और एसिडिक K2Cr2O7, तो ये जो भी अल्कोहल यहाँ होगा उतने ही Carbon का एक ओइक एसिड बना देगा, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड बना देगा। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं इसका।
Okay sir.
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आपने देखा कि अल्कोहल था हमारे पास C H three C H two O H, this is ethanoic S, this is ethanol. तो अगर इसको हमने एल्केलिन KMnO4 या एसिडिफाइड K2Cr2O7 के साथ में रिएक्ट करवाया है तो ये बनाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड और दो Carbon का, तो दो Carbon का कार्बोक्सिलिक एसिड होता है C H three C double O H. ठीक है, तो ये सिंपली करता क्या है, ऑक्सीजन बढ़ा देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है।
ओके.
तो अगर आप यहाँ देखो तो यहाँ पर ऑक्सीजन सिर्फ एक था, लेकिन रिएक्शन के बाद ऑक्सीजन कितने हो गए हैं,
अ, दो।
दो। तो ये हो गई ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो याद रखोगे इस रिएक्शन को,
Yes sir. Yes sir.
ठीक है। और जब भी ये वर्ड मिल जाए ना आपको एल्केलिन KMnO4 और एसिडिफाइड K2Cr2O7, तो समझ जाना इसी रिएक्शन की बात हो रही है। ठीक है, अगर यहाँ पर आप ये जो अल्कोहल है, अगर ये लेते आप पाँच Carbon वाली, तो पेंटेनॉल अगर आप लेते तो यहाँ पर जो ऑयल, जो कार्बोक्सिलिक बनता वो बनता पेंटेनोइक एसिड। ठीक है,
Okay sir.
Then addition reaction. Addition reaction सिर्फ उनकी होती है जो अनसैचुरेटेड होते हैं। तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स जिनमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड्स मौजूद हैं, इधर डबल और ट्रिपल, तो उनको अगर हम रिएक्ट करवाते हैं निकल से अलॉन्ग विद हाइड्रोजन गैस, तो हाइड्रोजन गैस और निकल ये दो चीजें हमने दी हुई हैं, तो ये क्या करते हैं, <clears throat> ये अपना अनसैचुरेशन तोड़ लेते हैं और सैचुरेटेड बन जाते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर डबल बॉन्ड है, निकल और हाइड्रोजन की प्रेजेंस में ये हाइड्रोजन इसमें जुड़ जाएगा और ये बनाएगा Carbon Carbon सिंगल बॉन्ड और हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ जाएँगे। जो इनके साथ पहले से था वो रहेगा ही, मान लो इसके साथ पहले से सी एच थ्री था, यहाँ पर सी टू एच फाइव था, लेकिन यहाँ डबल बॉन्ड था, तो जहाँ भी डबल बॉन्ड होगा ना उस डबल बॉन्ड को ब्रेक करके उसके साथ हाइड्रोजन अटैच करने का काम ये निकल करेगा। ठीक है,
Okay sir.
एंड यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, तो ट्रिपल बॉन्ड के साथ में भी अगर ये सेम रिएक्शन करोगे निकल एंड हाइड्रोजन के साथ में, तो ये ट्रिपल बॉन्ड सबसे पहले ब्रेक होगा डबल बॉन्ड में, और फिर भी अगर आप ये रिएक्शन कंटिन्यू करोगे तो ये ब्रेक होगा सिंगल बॉन्ड में। तो अनसैचुरेटेड को सैचुरेटेड में कन्वर्ट करने के लिए ये एडिशन रिएक्शन परफॉर्म की जाती है। Addition reaction is adding hydrogen, ठीक है, एडिंग हाइड्रोजन।
Okay sir.
तो हाइड्रोजन ऐड करते हैं और उसके डबल और ट्रिपल बॉन्ड्स को ब्रेक कर देते हैं। This one is known as addition reaction. इसका एग्जांपल जरूर याद रख लेना, कोई सा भी एग्जांपल याद रख लेना। आर यहाँ पर क्या है, आर से कंफ्यूज मत होना। आर का मतलब है जैसे कुछ भी हो सकता है, आर का मतलब अल्काइल, ये हो सकता है सी टू एच फाइव हो, ये हो सकता है सी एच थ्री हो। तो <clears throat> हमें जैसे Carbon डबल बॉन्ड Carbon, इसके साथ में और भी कुछ जुड़ा हुआ होगा, यहाँ पर कुछ होगा, यहाँ पर कुछ होगा। तो हमें सिर्फ इस Carbon Carbon को देखना है, इससे पहले जो था उसको आर मान लिया, इसके बाद में जो था उसको भी आर मान लिया। तो बस आर का मतलब कुछ नहीं है, जो उसके साथ में जुड़े हुए Carbon की पूरी चेन है उसको आर बोला हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो आर से कंफ्यूज मत होना।
Okay sir. Okay.
Then we have substitution reaction, बहुत ही सिंपल और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सब्सटीट्यूट मींस रिप्लेसिंग एनीवन, किसी चीज को रिप्लेस करना। तो अगर <clears throat> अगर यहाँ पर सी एच फोर है और इसकी रिएक्शन एक हैलोजन ग्रुप से करवाई गई है जो कि है सी एल टू, तो इसने क्या करा, एक हाइड्रोजन को हटाया और खुद जाकर के जुड़ गया, ठीक है, और बाकी एक साइड प्रोडक्ट भी बना लिया। तो यहाँ पर आप अगर ध्यान दो तो दो क्लोरीन थे और यहाँ पर एक चार हाइड्रोजन लगे हुए इस Carbon के साथ थे। तो ये क्लोरीन ने क्या करा, इस क्लोरीन ने इस हाइड्रोजन को हटाया और खुद के साथ बॉन्ड बना लिया, तो HCl बन गया, और ये क्लोरीन जाके इसके साथ जुड़ गया, तो ये बन गया CH3Cl। This reaction is substitution reaction. और इसी रिएक्शन को ये सनलाइट की प्रेजेंस में होता है। यही रिएक्शन अगर आगे कंटिन्यू होगी तो फिर और भी क्लोरीन अवेलेबल होगी, और क्लोरीन फिर से ये रिएक्शन परफॉर्म करेगी और ये एक और हाइड्रोजन को हटा देगी और खुद जाके अब ये दो हो जाएँगे, दो क्लोरीन ऐड हो गए। फिर भी अगर ये रिएक्शन आगे कंटिन्यू होती है, क्लोरीन अभी भी अवेलेबल है, क्लोरीन खत्म नहीं हुआ है और क्लोरीन अवेलेबल है, तो फिर ये रिएक्शन और आगे प्रोसीड होगी, ये बनाएगा C H C L three और ये और आगे कंटिन्यू हो सकती है और ये सारे हाइड्रोजन को हटा करके सारे क्लोरीन जोड़ देगा और ये बनाएगा C C L four. So this C H C L three, अगर आपको याद हो ये C H C L three क्या होता है, आप मुझे बता सकते हो?
Sir
ये मैंने <clears throat> अपनी लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, मुझे नहीं पता ये कहाँ पर आया था, पर ये है chloroform C H C L three, जैसे सूंघ कर बेहोश हो जाते हैं, टीवी वगैरह में यही दिखाते हैं। तो दिस इज क्लोरोफॉर्म। ये ये एक बेहोश करने वाला एक सब्सटेंस होता है, ठीक है।
Okay sir.
टेट्रा मीन्स फोर, तो क्लोरीन क्योंकि यहाँ पर चार है इसलिए carbon tetra chloride.
Okay.
Okay, then we have properties of ethanol. <coughs> Sorry, properties of ethanol. Ethanol की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं? तो इथेनॉल एक, एक ऐसा सब्सटेंस है जिसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही लो होता है, इजीली बॉईल हो जाता है, इजीली मेल्ट, मेल्ट तो होता ही क्योंकि रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है। और ये जनरली अल्कोहलिक बेवरेजेस बनाने में इथेनॉल का काम आता है। तो अल्कोहलिक बेवरेजेस जितने भी होती हैं उसके अंदर कुछ परसेंटेज में इथेनॉल मिक्स होता है सब में, ठीक है, इधर इट इज विस्की, रम और एनीथिंग, तो उसके अंदर इथेनॉल का कंटेंट मिक्स होता है। और इसकी प्रॉपर्टी, इथेनॉल की प्रॉपर्टी होती है कि ये माइंड को जाकर के स्लो कर देता है, थोड़ा सा लेथार्जिक कर देता है, जिसकी वजह से हमें आ, कुछ मतलब माइंड में जो चीज़ें हैं, माइंड की जो प्रोसेसिंग है वो थोड़ी सी स्लो हो जाती है, ठीक है, इसलिए इसको नशे के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तो इथेनॉल अगर लेकिन मच मोर क्वांटिटी में अगर कंज्यूम किया जाए तो उससे डेथ भी हो सकती है, ठीक है, it can also lead to death, otherwise it is use for drunkenness, ठीक है।
Okay sir.
और इथेनॉल को हम लैब में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, हमारे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं जिसमें हम इथेनॉल का यूज़ करते हैं। तो इथेनॉल लेबोरेटरी वाइज भी इम्पोर्टेंट है और लाइक लोगों के बीच में भी काफ़ी पॉपुलर एक सब्सटेंस है, इसलिए कमर्शियली देखा जाए, इंडस्ट्री लेवल पे देखा जाए तो इथेनॉल एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट कंपाउंड है हमारे पास, ठीक है। अगर इथेनॉल में, ये इथेनॉल है, this one is ethanol, means दो Carbon एंड लास्ट में OH। सो इसको आप जनरली ये भी लिखते हैं C H three C H two O H, this is ethanol. तो इथेनॉल में अगर हम सोडियम ऐड करते हैं तो ये हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता है और this will form C H three C H two O N A, this is sodium ethoxide. Ethanol है इसलिए इथॉक्साइड, और क्योंकि सोडियम जुड़ा हुआ है इसलिए सोडियम इथॉक्साइड, ठीक है। अगर ये अल्कोहल जो है इथेनॉल, ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको ध्यान रखना। दिस इज dehydration reaction. तो अगर हमारे पास इथेनॉल है C H three C H two O H, अगर इसकी रिएक्शन की जाती है hot concentrated H two S O four के साथ में, तो ये इसमें से वाटर को रिमूव कर देता है। वाटर को रिमूव कैसे करता है? इस OH को यहाँ से रिमूव करता है और एक हाइड्रोजन इस एंड देन एक OH को इस Carbon से रिमूव करता है। तो हमारे पास यहाँ पर एक ही हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन बचते हैं और यहाँ पर भी दो हाइड्रोजन बचते हैं और ये OH और H को मिला करके H2O बना देता है। तो ओवरऑल यहाँ पर वाटर इसने रिलीज कर दिया, रिएक्शन से वाटर को निकाल दिया। That is why this reaction is known as dehydration reaction. ठीक है, और इसमें ये जो बना है ये है अल्कीन। तो इस रिएक्शन में याद रखना, हम लेते हैं अल्कोहल और उसको रिएक्शन करवाते हैं हम कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ में, और ये बनाता है alkene same number of carbon का अलॉन्ग विद H2O। ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, डिहाइड्रेशन रिएक्शन के नाम से ये आएगी। Then we have properties of ethanoic acid. Ethanoic acid, oic acid का सेकंड Carbon है, सेकंड ग्रुप है, यानी कि जिसको हम लोग C H three C H C double O H, ये हमारा फॉर्मूला है इथेनॉइक एसिड का। और ये एक एसिड है, हालाँकि बहुत स्ट्रांग नहीं है लेकिन बहुत वीक भी नहीं होता। और इसको अगर हम 5 टू 8% मिक्स करते हैं वाटर में, यानी कि सिर्फ ये हमने लिया 8% और बाकी 92% के अराउंड पानी इसमें मिक्स किया, तो उसको हम बोलते हैं विनेगर। <clears throat> तो just 5 to 8% of ethanoic acid is called vinegar. और ये विनेगर में भी हम लोग जनरली पानी वगैरह ऐड करके इसको हम यूज़ करते हैं फॉर डिफरेंट कंजप्शन पर्पसेस, यानी कि या फिर नूडल्स बनाते टाइम, या फिर कभी इसको अचार में भी यूज़ किया जाता है फॉर पिकल्ड वेजिटेबल्स के लिए। तो डिफरेंट टाइप के हम खाने में यूज़ करते हैं विनेगर का। और ये माइल्ड एसिड होता है, लेकिन जो इसका पेरेंट एसिड है दैट इज इथेनॉइक एसिड, जो कि वीक तो नहीं होता लेकिन स्ट्रॉन्ग भी नहीं होता बहुत, ठीक है। तो जो सर्दियां हैं, जो विंटर सीजन में, इसका मेल्टिंग पॉइंट क्योंकि काफ़ी लो होता है, इस वजह से अगर प्योर इथेनॉइक एसिड को लिया जाए, प्योर इथेनॉइक एसिड, तो वो विंटर सीजन में फ्रीज हो जाता है, ठीक है, वो विंटर सीजन में फ्रीज हो जाता है, इसलिए इसका एक और नाम भी होता है इथेनॉइक एसिड का, इसको बोला जाता है glacial acetic acid. Acetic acid भी इथेनॉइक एसिड को ही बोलते हैं, तो acetic acid is same as ethanoic acid. तो acetic acid, glacial acetic acid बोला जाता है इथेनॉइक एसिड को, क्योंकि ये सर्दियों में फ्रीज हो जाता है, ठीक है। एंड एक रिएक्शन आती है हमारे पास जिसमें इथेनोइक एसिड और अल्कोहल का रिएक्शन होता है। तो अगर आप इथेनोइक एसिड, ये इथेनोइक एसिड है हमारे पास, इसका रिएक्शन अगर आप करवा रहे हो एक अल्कोहल यानी इथेनॉल के साथ, तो यहाँ पर होगा क्या, इसमें एच टू ओ रिलीज होगी, यहाँ से ओ एच और एक यहाँ से एच, और ये बनाएगा C H three C double bond O और O C H two C H three. तो ये यहाँ से, अ, यहाँ से ओ एच रिलीज होगा और यहाँ से ओ रिलीज होगा, सिर्फ मैं थोड़ा करेक्ट कर देता हूँ। यहाँ से ओ एच रिलीज होगा एंड यहाँ से एच रिलीज होगा और ये आपस में कंबाइन हो जाएँगे and they will form this thing which is called ester. Ester is a fruit like sweet smelling substance. तो इसकी फ्रूटी स्मेल होती है, काफ़ी स्वीट स्मेल होती है एस्टर की, इसलिए परफ्यूम्स बनाने में जितने भी कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होते हैं, माजा फैंटा, इन सब में फ्लेवरिंग एजेंट के तौर पे जितनी भी कैंडीज होती हैं, मैंगो बाइट एटसेट्रा, जिसमें फ्रूट का फ्लेवर लाने की कोशिश की जाती है, उनमें सब में एस्टर का यूज़ होता है, क्योंकि एस्टर की काफ़ी स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस होती है, जिसकी वजह से ये टेस्ट में फ्रूटी, अ, होते हैं, इस वजह से इसको यूज़ करते हैं फॉर डिफरेंट डिफरेंट पर्पसेस। आप इसी <clears throat> एस्टर को, अगर आप ये एस्टर है एक, अगर आप एस्टर को रिएक्ट करते हो सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ यानी बेस के साथ, तो हमारे पास में एक कंपाउंड बनता है, इस तरीके का कुछ कंपाउंड बनता है, ये वाला। ये कंपाउंड है soap. This is soap is known as saponification reaction. Saponification reaction, saponification reaction means soap बनाने की रिएक्शन, जिसमें हम एस्टर लेते हैं, एस्टर को रिएक्ट करवाते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड या बेस के साथ में, और ये बनाता है सोप। तो ये है सैपोनिफिकेशन रिएक्शन, ठीक है। Then we have soaps and detergent. तो जो सोप और डिटर्जेंट जो भी होते हैं ना, इनका काम क्या होता है, तो जनरली इनके अंदर, अ, सोप हो या डिटर्जेंट, सोप की मैं पहले बात कर लेता हूँ। तो अगर सोप है, जैसे मैंने अभी एक सोप की का एक एग्जांपल दिया था, <coughs> sorry, C H three C O O N A, तो ये इसमें दो हिस्से होते हैं, एक तो C H three C O O minus और एन ए प्लस। ये वाला हिस्सा माइनस का है, ये वाला हिस्सा प्लस का है। ये जनरली होता है हाइड्रोफिलिक और ये वाला हिस्सा होता है hydrophobic. Hydrophilic means water loving and hydrophobic means water, uh, hating. तो ये वाटर से दूर रहता है हमेशा ये वाला पार्ट, एंड ये वाला पार्ट हमेशा वाटर के साथ में मिक्स्ड रहता है। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये सोप का एक मीजल है, सोप का मीजल छोड़ो, ये एक सोप का मॉलिक्यूल है। तो सोप के मॉलिक्यूल में ये जितना भी नीचे है ये सारी Carbon की लंबी लंबी चेन है और ये लास्ट में सोडियम है। ये जो Carbon की चेन है ये डर्ट के साथ अटैच होती है, ये डर्ट है, ग्रीस, डर्ट, चिकनाहट, इन सब के साथ अटैच होता है Carbon. और सोडियम का जो या एंड जो है इसका हाइड्रोफिलिक एंड, वो वाटर के साथ अटैच होता है। तो होता क्या है कि काफी सारे मॉलिक्यूल्स ऑफ सोप एक डर्ट पार्टिकल को अच्छे से इनगल्फ कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं, और ये जो वाटर लविंग पार्ट है ये वाटर के साथ जुड़ जाता है। तो जब हम वॉश आउट करते हैं, चीज़ों को धोते हैं, तो पानी के साथ में ये हाइड्रोफिलिक एंड जाता है और हाइड्रोफिलिक के साथ हाइड्रोफोबिक जाता है और हाइड्रोफोबिक के साथ डर्ट चिपक के जाती है। इस तरीके से सोप जो है वो अपना क्लीनिंग एक्शन परफॉर्म करता है। लेकिन soap can not work in hard water. तो हार्ड वाटर में क्या होता है, मैंने शायद आपको बताया हुआ है कि हार्ड वाटर के अंदर काफी सारे सॉल्ट्स होते हैं, है ना, वो हैं सोप के साथ में कंबाइन होते हैं और बनाते हैं स्कम। और ये जो स्कम है ये एक वाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है, वाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है जो कि सोप को अच्छे से वर्क करने नहीं देता, तो इसलिए क्लीनिंग अच्छे से परफॉर्म नहीं हो पाती है। तो अगर आपका वाटर हार्ड है तो सोप अच्छे से वर्क नहीं करेगा। तो soap works in soft water, लेकिन डिटर्जेंट जो होता है उसका थोड़ा वर्किंग अलग होता है, इसलिए detergent can work in hard water. आते हैं सोप और डिटर्जेंट में, वो मैं आपको बता देता हूँ। सोप एंड डिटर्जेंट, सोप जो होता है ये लॉन्ग चेन ऑफ सोप की जो चेन होती है वो कंपैरेटिवली स्मॉलर होती है, कंपैरेटिवली स्मॉलर मतलब कि थोड़ी सी छोटी होती है डिटर्जेंट के मुकाबले। डिटर्जेंट की चेन जो होती है वो कंपैरेटिवली लार्जर होती है, तो सोप के मुकाबले इसकी थोड़ी बड़ी चेन होती है। सोप जो होता है दैट इज बायोडिग्रेडेबल, यानी सोप जो है वो नेचर में डिग्रेड हो जाते हैं, तो this is biodegradable, whereas detergent is non biodegradable, ठीक है, ये डिग्रेड नहीं होते हैं। सोप इज, सोप के अंदर जो चेन होती है वो जनरली सोडियम की होती है, मतलब सोडियम उसके अंदर लास्ट में अटैच होता है, ठीक है, और या पोटेशियम भी हो सकता है। डिटर्जेंट के अंदर सल्फोनिक ग्रुप होता है लास्ट में, sulphonic group is generally attached in detergent. Soap can not work in hard water while detergent can work in hard water. ये है important differences between soap and detergent. Detergent को इसलिए हम, क्योंकि ये स्किन के लिए उतना अच्छा नहीं होता, इसलिए हम डिटर्जेंट को लाइक नहाने वगैरह में यूज़ नहीं करते हैं, but we use that in washing clothes और वॉशिंग एनीथिंग, ठीक है। तो ये डिफरेंस है कि ये चैप्टर हो चुका है फिनिश।